कैसे हैं आप सब? कल हमने Yes Bank के डीटेल में चर्चा की थी, हमने fundamental as well as technical analysis किया था वीडियो के last में जब हम technical analysis कर रहे थे तो मैंने बात की थी कि Yes Bank में बड़ी तेजी आपको 15 रुपाय के resistance को break करने के बाद ही देखने को मिलेगी यह जो green candle बनी थी कल वो थी एक shooting star high volume के साथ तो मैंने बोला था 15 रुपाय के बाद ही आप इसमें बाई करने का सोचना आज की बड़ी गिरावट के बाद हो सकता हो अगर आपने इसमें बाई किया हो या बाई करने के सोच रहे हो तो आपको लगेगा अच्छे result के बाद भी Yes Bank गिर गया वो भी इतना बड़ा ऐसा क्यों cash share में कोई problem है problem तो पहले थी उस वो तो हमने बात किया तना कि problem solve हो रही है actually देखो आप कई बार देखते होगे सिर्फ एस बैंक के केस में नहीं बहुत सारे shares के case में कि अच्छे result के पहले share में बहुत तेजी से buying आती है और जैसे ही अच्छा result आता है share price गिर जाती है या कई बार जब खराब result आने वाला होता है तो आप देखो कि पहले से ही selling आन या management नहीं कुछ ऐसे लोग होते हैं जिनको result का पहले से अंदेशा होता है मैं ये बिल्कुल नहीं कह रहा हूँ कि management इसमें involved होता है information leak होती है ऐसा बिल्कुल भी मैं नहीं कह रहा हूँ क्योंकि ये illegal है this would be a insider trading लेकिन आप कितना भी rule बना तो information को आप रोक सकते नहीं हो तो definitely कुछ लोग जो काम करते हैं या company के लिए काम करते हैं या company outsource करती है कुछ लोगों को पहले से information पता होती है और हर share के case में ये story same है same आप yes bank के case में भी देखोगे कि result के एक हफते पहले से yes bank में higher than average volume आ रहे थे और देखो buying शुरू हो गई थी और बहुत तेजी से बढ़ा और especially result के दो दिन पहले बहुत बड़ी buying आई ये actually वो लोग होते हैं जिनको last में पता चलता है उसके बाद ये bulk buying आती है ये confirmation के बाद की buying आती है कि result अच्छा आने वाला है इसलिए इतने high volume के साथ इतना बड़ा बड़ा price movement है तो basically जो आज की selling है वो rather than कि yes bank के साथ कुछ ख rather than कि share के results में कोई भी problem है ऐसा बिल्कुल नहीं है मैं इसलिए बता रहा हूँ कि अगर आप सोच रहो कि अच्छे result के बाद भी share गिर गया यार yes bank इसका तो भरोसा करे ही नहीं सकते है ऐसा हर share के साथ होता है जादतर share के साथ यही कहानी है अगर आप निवेशक हो आपका थ changes हो रहे हैं जो कि बहुत ही positive है आज की गिरावट के वजह से आप उसके जो भी अच्छा किया है उसने इस quarter में उसको निगेट मत करते ना उसको अपने ध्यान में रखना और हो सकता हो आपको नीचे price पर खरीदने का मौका मिल जाए अगर आपको इसमें position बनानी ही है तो लेकिन ये तो हो गई निवेशकों की बात अगर आप trader हो तो आपको बिल्कुल भी 15 रुपए से पहले इस share को नहीं खरीबना है reason पहले green candle shooting star थी आज आपको उसका confirmation मिल गया है जो हमने पहले भी बात की थी overall अब pattern देखो गए ये तो ये एक bearish engulfing और बहुत ही proper bearish engulfing है with a very high volume तो definitely ये stock यहां से और थोड़ा सा correct हो सकता है तो trading perspective से आपको अभी share में नहीं खरीदना है जब तक ये 15 रुपय का एक बड़ा resistance है बहुत पुराना resistance है बड़ा resistance है जब तक ये resistance पार्व नहीं होता तब तक इसमें एक बड़ी तेशी नहीं आएगी तो आप trader हो तो उसके बाद ही खरीदने का सोचना और एक और बात ध्यान रखना कि अब शुरू हो रही है monthly expires week से निफ्टी और bank निफ्टी से भी उतना support मिलेगा नहीं तो मुझे नहीं लगता कि इस हफते के अंदर अंदर ये पंदर रुपय पार होगा उसके बाद जरूर आ सकती है अच्छे result का प्रभाव लेकिन अभी थोड़ा सा pressure maintain रह सकता है share में मुझे लगा कि कल की वीडियो के बाद ये update देना बहुत जरूरी है especially जब share इतना correct हो ग आप ने ये पूरा वीडियो देखा तो thanks a lot for your patience as always I love to see you back और आपका कोई भी suggestion हो कोई और स्टॉक पे अनलेसिस हो तो उसको जरूर कमेंट में जरूर बताईएगा thank you